वो दिन भी क्या दिन थे जब घड़ी एक के पास होती थी और समय सब के पास होता था लेकिन आज घड़ी सब के पास है लेकिन समय किसी के भी पास नहीं है कोई भी अपने परिवार को भी समय नहीं दे पा रहा है घर में दूरिया हो गई है कभे भे कोई पराया नहीं होता है लेकिन जब अपनों पे से भरोसा उठ जाता है तो वो अपने भी पराये लगने लगते हैं जैसे कि जब शरीर से सासे निकल जाती है तो हमारा शरीर भी पराया हो जाता है इसलिए जब तक ये जीवन है प्यार से रहे सबसे मिलकर रहिए कभी भी किसी के बारे में गलत मत सोचिए हम सबको यह समझना चाहिए कि हर एक जीब में परमात्मा का वास होता है और एक ऐसा ही वाक्या आज मेरे यहां हुआ जो मैं आपको यह बताऊंगी बताऊंगी नहीं दिखाऊंगी तो हेलो फ्रेंट वेलकम टो म अश्र करती हूं आप लोग अच्छे होंगे मैं अच्छी हूं और दोस्तों अभी चल रहा है तयभारों का मौसम अभी 15 अगस्ट फिर राखी उसके बाद अब मुम्लों जनमास्टुमी के तयारी कर रहे हैं और जनमास्टुमी का पूरा प्रॉपर ब्लॉग मेरा आएगा और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो आज एक ऐसा वाक्या हुआ जो मुझे बहुत अच्छा लगा तो इसलिए मैं अपने दोस्तों के साथ को वाक्या शेयर करना चाहती थी तो कहते हैं ना कि पता नहीं किस रोप में आकर नारायम दिल जाएंगे तो ऐसा कि मैं आपको भी वह दिखाऊं मुझे बहुत अच्छा लगा और आपने मेरे एक वीडियो में देखा होगा कि मैंने एक बदी बताया था कि मैं पक्षियों के लिए पानी और खाना रगती हूँ तो प्लीज आप लोग भी रखिएगा आपको बहुत अच्छा लगेगा औ यह देखिए अब मेरा यह वीडियो देखिए जो मैंने वीडियो आज बनाया है और आप बतायेगा कि कैसा लगा आपको यह वीडियो लो दिए मेरा कि लो लोगे लगेखिए भी टियो झाल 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 तो दोस्तों कैसा लगा मेरा ये वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगा था तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं अपने दोस्तों के साथ भी ये शेयर करूँ तो प्लीज अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको शेयर करिएगा और प्लीज मुझे बहुत सपोर्ट करिए प्लीज मुझे आगे तक ले जाएगे और फिर मिलते हैं अ हुझे अगे तलब लेके जाएए थैंक यूं